फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Divya Ayurvedic centre BAMS में। फ्रेंड्स, हम पढ़ने वाले हैं अष्टांग हृदय का 3rd chapter, जिसका नाम है ऋतुचर्या अध्याय। ठीक है, ये जो चैप्टर है इसके अंदर आपको इसके नाम से ही जाहिर हो रहा होगा, ऋतु मतलब ऋतुएं, चर्या मतलब होता है कि हमें दिनचर्या कैसी अपनानी है, उन ऋतुओं के अनुसार कैसी दिनचर्या हमारी होनी चाहिए। ठीक है, तो हम इसके अंदर कुल मिला के ऋतुएं पढ़ेंगे, उन ऋतुओं में क्या-क्या दिनचर्या होनी चाहिए, उन ऋतुओं में कौन-कौन से, किस ऋतु में कौन से दोष का प्रकोप होता है, कौन से दोष का शमन होता है, और उस ऋतु में हमें कौन सी दिनचर्या अपनानी है, यही चीज इस चैप्टर में बताया गया है। ठीक है, पूरे चैप्टर में यही है। तो सबसे पहले हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो इसके अंदर हम पढ़ते हैं छह ऋतुएं कौन-कौन सी होती हैं। तो छह ऋतुओं में जो सबसे पहली ऋतु है हमारी वह है शिशिर ऋतु, दूसरी है वसंत ऋतु, तीसरी है ग्रीष्म ऋतु, चौथी है वर्षा ऋतु, पांचवा है शरद ऋतु और छठी है हमारी हेमंत ऋतु। ठीक है, वैसे इनको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बना रखी है, उससे आपको ये आसानी से याद रहेंगी। जैसे कि शिशिर ऋतु, ठीक है, तो शिशिर मतलब एस से आता है तो ये एस हो गया। ठीक है, वसंत ऋतु वी से आता है तो ये वी हो गया, और ग्रीष्म ऋतु किससे आता है, जी से, तो ये जी हो गया। इन तीनों को मिला के हमारा बन जाता है सेविंग। ठीक है, याद रखना, याद करने के लिए सिर्फ ये एक ट्रिक है, सेविंग, एस वी जी मतलब सेविंग। सेविंग का मतलब हो गया हमारी शिशिर ऋतु, वसंत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु। इसके बाद हमारी आती है वर्षा ऋतु, तो वर्षा ऋतु फिर वी से आती है। ठीक है, शरद ऋतु अब की बार एस से आती है, और हेमंत ऋतु हमारी एच से आती है, तो वी एस एच मतलब विस। ठीक है, तो हम ये ट्रिक है याद करने की कि वर्षा ऋतु और शरद ऋतु और हेमंत ऋतु को हम याद रखेंगे वी एस एच से। ठीक है, विस, वी एस एच मतलब विस, यानी कि सेविंग विस। सेविंग विस से हम अपनी छह की छह ऋतुएं याद कर सकते हैं। सेविंग विस, एस मतलब शिशिर ऋतु, वी मतलब वसंत ऋतु, जी मतलब ग्रीष्म ऋतु, तो सेविंग, और फिर वी मतलब वर्षा ऋतु, एस मतलब शरद ऋतु और एच मतलब हेमंत ऋतु, यानी कि विस। तो सेविंग विस से हमें छह ऋतुएं याद हो गई। ठीक है, अब हम एक एक ऋतु देखते हैं कि वो कितने महीनों तक रहती हैं, यानी कि शिशिर ऋतु कितने महीनों तक रहती है। तो जो शिशिर ऋतु है वो माघ और फागुन, इन दोनों महीने, महीनों में शिशिर ऋतु रहती है। हमारे मॉडर्न के अनुसार mid January to mid March तक शिशिर ऋतु रहती है और इसको हम विंटर सीजन कहते हैं। ठीक है, मॉडर्न में इसे विंटर सीजन कहते हैं। उसके बाद वसंत ऋतु आती है। वसंत ऋतु जो होती है वो चैत्र महीना और वैशाख महीना में रहती है। मॉडर्न में हम इसे मार्च और मई के बीच में रहती है, ये भी mid March to mid May. ठीक है, और इस सीजन को हम स्प्रिंग सीजन कहते हैं। उसके बाद हमारी ग्रीष्म ऋतु जो है वो ज्येष्ठ महीना और आषाढ़ महीना में रहती है, और जो मॉडर्न के अनुसार mid May to mid July तक रहती है, और इसको हम समर सीजन कहते हैं। ठीक है, इसके बाद हमारी वर्षा ऋतु आती है। वर्षा ऋतु श्रावण और भाद्रपद महीने में रहती है और हमारे मॉडर्न के अनुसार mid July to mid September तक रहती है, और इसको हम रेनी सीजन कहते हैं। इसके बाद शरद ऋतु, शरद ऋतु जो है वो अश्विन महीना और कार्तिक महीना में रहती है, और हमारे मॉडर्न के अनुसार mid September to mid November तक रहती है, और हम इसको ऑटम्न रीजन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारी आती है लास्ट ऋतु, वो है हेमंत ऋतु। हेमंत ऋतु जो है वो मार्गशीर्ष और पौष महीने में रहती है और हमारे मॉडर्न के हिसाब से मिड नवंबर टू मिड जनवरी तक रहती है और इसमें जो सीजन होता है वो ऑटम और विंटर दोनों सीजन रहता है, ठीक है। तो ये हमारी छह ऋतुएं हो गई कि कब से कब तक रहती हैं। हमने यहाँ पर आपको समझने के लिए दोनों चीजें इसलिए बता दी है, मॉडर्न से भी रिलेट कर दिया है। शिशिर ऋतु को हम मॉडर्न में विंटर सीजन कहते हैं, वसंत ऋतु को हम मॉडर्न में स्प्रिंग सीजन कहते हैं और ग्रीष्म ऋतु को हम समर सीजन कहते हैं, वर्षा ऋतु को हम रेनी सीजन कहते हैं और शरद ऋतु को हम ऑटम सीजन कहते हैं और हेमंत ऋतु में दोनों सीजन आ जाते हैं, ऑटम भी और विंटर भी थोड़ा थोड़ा, ठीक है। यानी कि जो लास्ट डेज बचते हैं हेमंत ऋतु के वो उसमें विंटर और जो शुरुआत होती है जब इसकी तो उसमें ऑटम सीजन होता है, ठीक है। और किस किस महीने में ये हमने यहाँ पर बता दिया है। इसके बाद हम देखेंगे जो शुरू की तीन ऋतुएं हैं, ये वाली जो शुरू की तीन ऋतुएं हैं, शिशिर, वसंत और ग्रीष्म, इन तीनों ऋतुओं को हम कहते हैं आदान काल की ऋतुएं, ठीक है। अगर क्वेश्चन आए आदान काल की ऋतुओं का वर्णन करो तो आप समझ जाना आदान काल की ऋतुएं कौन कौन सी हैं, शिशिर, वसंत और ग्रीष्म, यानी कि सेविंग, ठीक है। जो हमारी सेविंग वाली ऋतुएं हैं ये हमारी आदान काल की ऋतुएं हैं, सेविंग वाली, ठीक है। और इनको हम उत्तरायण काल भी कहते हैं, ठीक है। तो इन तीनों ऋतुओं को हम आदान काल की ऋतुएं भी कहते हैं और उत्तरायण काल की भी ऋतुएं कहते हैं। ये उत्तरायण काल और आदान काल में क्या होता है, जो मनुष्य का बल होता है वो कम रहता है, क्षीण हो जाता है, और जो सूर्य की किरणें होती हैं वो बहुत तेज होती हैं, इसीलिए हम इसे उत्तरायण काल कहते हैं, क्योंकि सूर्य जो है वो उत्तर की तरफ जाता है, ठीक है। जब वो उसका सूर्यास्त होता है तो उत्तर की तरफ, तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, उत्तरायण काल। इसमें बल जो होता है वो क्षीण होता है मनुष्य का और सूर्य की किरणें तेज होती हैं और शिशिर, वसंत और ग्रीष्म ये तीनों ऋतुएं आदान काल की या उत्तरायण काल की ऋतुएं कहलाती हैं। उसके बाद जो लास्ट की तीन ऋतुएं बचती हैं, वर्षा, शरद और हेमंत, इन तीनों ऋतुओं को हम विसर्ग काल की ऋतुएं कहते हैं या फिर दक्षिणायन काल की ऋतुएं कहते हैं, ठीक है। याद रखना जो लास्ट की तीन है वो विसर्ग काल की ऋतुएं हैं और जो शुरू की तीन है वो आदान काल की ऋतुएं हैं। तो विसर्ग काल में क्या होता है, जो सूर्य का बल होता है वो क्षीण होता है और मनुष्य का बल बढ़ जाता है, यानी कि इसका अपोजिट। इसके उत्तरायण काल में क्या था कि मनुष्य का बल क्षीण हो रहा था और दक्षिणायन काल में क्या हो रहा है, सूर्य का बल क्षीण हो रहा है। और उत्तरायण काल में सूर्य की किरणें तेज थी और यहाँ पर सूर्य की किरणें कम होंगी क्योंकि उनका बल क्षीण हो गया है। और आदान काल में क्या था, बल जो मनुष्य का है वो क्षीण हो रहा था और यहाँ दक्षिणायन में मनुष्य का जो बल है वो बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये इतनी छह ऋतुओं के बारे में नॉर्मल बातें थी जो हमारे अष्टांग हृदय में जब ये तीसरा चैप्टर शुरू होता है ऋतुचर्या अध्याय, तो उसके शुरुआत के श्लोक में यही बताए गए हैं, ठीक है। छह ऋतुएं बताई गई हैं, ये छह ऋतुएं कब से कब तक रहती है, और हमने इसको मॉडर्न से अलग से रिलेट कर दिया जिससे आपको समझ में आ जाए। शिशिर ऋतु को विंटर सीजन कहते हैं, ठीक है। यहाँ से आप इस चार्ट से आपको कंप्लीट समझ में आ जाएगा। एक हल्का सा हमने यहाँ पर आपको बताने की कोशिश किया है कि जो शुरू की तीन ऋतुएं हैं वो आदान काल की ऋतुएं हैं या उत्तरायण काल की ऋतुएं हैं, और जो लास्ट की तीन होती हैं वो विसर्ग काल या दक्षिणायन काल की ऋतुएं होती हैं, ठीक है। इसमें आपका इतना ही था। इसके बाद हम देखेंगे इसके अंदर कि वात दोष का और पित्त का और कफ का, यानी तीनों दोषों का प्रकोप समन और उनका प्रकोप समन और उनका जो और उनका संचय किस तरीके से किन ऋतुओं में होता है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो तब तक आप अपना ख्याल रखिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Take care.